कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में पार्टी संगठन में बड़ा बदलाव किया है। कांग्रेस ने बृजलाल खाबरी को हटाकर अजय राय को नया यूपी अध्यक्ष बनाया है। पिछले काफी दिनों से इस बात की चर्चाएँ थी कि कांग्रेस बृजलाल खाबरी को हटा सकती है। कांग्रेस ने पिछले साल अक्टूबर में बृजलाल खाबरी को यूपी का प्रदेश अध्यक्ष बनाया था। तब अजय राय उनकी टीम में क्षेत्रीय अध्यक्ष थे। अजय पीएम मोदी के खिलाफ वाराणसी से चुनाव लड़ चुके हैं। माफिया mukhtar ansari को सजा दिलाने में अजय राय का बड़ा हाथ रहा है। अवधेश राय हत्याकांड में अजय पैरोकार थे। इसी हत्याकांड में मुख्तार को पहली बार सजा हुई है। मुख्तार को उम्रकैद की सजा हुई है। बता दें कि पंजाब में जब कांग्रेस की सरकार थी तब mukhtar ansari को जेल में विप ट्रीटमेंट की खबर ने भी खूब सुर्खियाँ बटोरी थी। तब भी अजय राय ने इस पर सवाल खड़े किए थे। अब अजय राय के सहारे ही कांग्रेस यूपी में शायद अपनी खोई जमीन पाने में जुटेगी। अजय राय 2017 और 2022 में विधानसभा चुनाव जीतने में नाकाम रहे, लेकिन वह सालों से कांग्रेस में महत्वपूर्ण संगठनात्मक जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं। कांग्रेस नेतृत्व के उन पर भरोसे का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि हाल ही में महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा द्वारा राज्य इकाई के फेरबदल में उन्हें paryagraj क्षेत्र के लिए पार्टी का अध्यक्ष बनाया गया। इसमें पूर्वी यूपी के करीब 12 जिलों की जिम्मेदारी उन्हीं पर है। 1996 से लेकर 2009 तक अजय राय भाजपा से जुड़े रहे। 1996 में वाराणसी के कोलसला विधानसभा से अजय राय विधायक बने। इसके बाद अजय राय से वाराणसी की कोलसला विधानसभा सीट कोई छीन नहीं पाया। 1996 से 2009 तक लगातार अजय राय कोलसला से विधायक रहे। 2012 में दिग्विजय सिंह यूपी के प्रभारी और कांग्रेस महासचिव थे। उन्होंने अजय राय की कांग्रेस में एंट्री कराने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अजय 2012 के विधानसभा उपचुनाव में वाराणसी की पिंडरा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़े और पांचवीं बार विधायक बने।